Hello welcome back. आज हम खेल रहे हैं दोबारा से beamng drive. और सॉरी पिछले 2-3 दिन में एपिसोड आने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है क्योंकि मैं ट्रैवल भी कर रहा था, साथ ही साथ रिकॉर्डिंग भी चल रही है, एडिटिंग भी चल रही है। अभी थोड़ा सा और ट्रैवल करना बाकी है, मतलब बाहर के बहुत सारे काम चल रहे हैं। तो बस 2-3 दिन के अंदर मैं फ्री हो जाऊंगा, तो उसके बाद में चैनल पर सारे एपिसोड्स आ जाएंगे। मतलब जो सीरीज चल रही है जैसे Minecraft, Ark Survival, Hogwarts Legacy के तो भर भर के एपिसोड्स आने वाले हैं, और साथ ही साथ कैफे ओनर सिमुलेटर और मतलब जितनी भी सीरीज चल रही है सारे सीरीज के एपिसोड तुम लोग को चैनल पर देखने के लिए मिल जाएंगे, बस 2 या 3 दिन और। और आज हम खेलने वाले हैं कैंपेन मोड। वैसे कैंपेन नहीं, सॉरी, आज हम खेलने वाले हैं सिनारियो दोबारा से। लास्ट टाइम हमने डिलीवरी का काम किया था बहुत ही घटिया तरीके से, बट इस बार ना मैं सोच रहा हूँ थोड़ी सी स्पोर्ट्स कार चलाए और रेस लगाए। अब पता नहीं रेस में हम जीत पाएंगे भी या नहीं, बट रेस लगा तो सकते हैं। तो ये एक हाईवे लूप वाली रेस है जहां पर 4 से 5 अलग अलग स्पोर्ट्स कार है जिसमें से हमें फर्स्ट आना है। पता नहीं कितनी बार एक्सीडेंट होगा, फर्स्ट आ पाएंगे भी या नहीं पता नहीं। तुम एंजॉय करोगे तो लाइक कर देना, ठीक है। हमें तो मैं एंजॉय करोगे तो लाइक करना, जबरदस्ती लाइक नहीं करना, ठीक है। एंजॉय करोगे तो लाइक करना, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर देना, ठीक है। चैनल पर मैं ऐसे ही बड़ी बड़ी गेम प्लेस लाता रहता हूँ। ऑलराइट, तो हम ट्रैक पर आ चुके हैं, सारी चीजें लोड हो चुकी है। तो 3 2 1। भाई साहब मेरे को बिल्कुल भी आइडिया नहीं है कि मैं ये रेस में कैसे परफॉर्म करने वाला हूँ। फिलहाल के लिए तो हम सेकंड पोजीशन पर है और अब हम आ चुके हैं फर्स्ट पर। यस, ऊपर पोजीशन, बट तो भी ना सेकंड ही बता रहा है। ना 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 ना, यहाँ के टर्न बहुत गंदे होते भाई, यहाँ के टर्न बहुत ज्यादा गंदे होते हैं। एक एक्सीडेंट हुआ और मेरी कार की बैंड बज गई, अच्छी खासी बैंड बज गई, बट फिर भी ना कोशिश करूंगा मैं। अरे सीधे सीधे चल ले, मैं जा रहा हूँ, रीसेट कर रहा हूँ, मैं दोबारा से लगाऊंगा। 1 2 और 3। ऐसी की तैसी हो गई भाई, एक छोटी सी ठोकर लगी। मैं वही तो सोचूं ये लोग टर्न के ऊपर भगा क्यों नहीं रहे। आगे एक टनल था जिस पर मेरी नजर नहीं पड़ी। इस बार ना मैं रेस जीत करूंगा चाहे कुछ भी हो जाए। स्लो कर लो, स्लो जा स्लो जा स्लो जा स्लो जा भाई, स्लो जा। बच गया, बहुत गंदा बचा हूँ, बहुत ज्यादा गंदा बचा हूँ मैं इस बार तो। यस, इधर के टनल के अंदर वाली जो चीजें है ना वो बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है भाई। नहीं नहीं नहीं, आगे टायर चिपक गया मेरा, इधर का टायर चिपक गया, वर्क ही नहीं कर रहा भाई टायर। इस बार ना मैं अपनी स्पीड को बहुत ज़्यादा कंट्रोल करके रखूंगा, मतलब मैं 100-200 पे तो टर्न लगा ही नहीं रहा, मैं फुल स्लो कर दूंगा। मतलब 70-80 पर हम टर्न लगाएंगे वो ज़्यादा सही रहेगा। एकदम चिपक कर भी अगर मैं टर्न लगा रहा हूँ तो राइट की दीवार, मतलब देख रहे हो कार कैसे राइट लेफ्ट राइट लेफ्ट हो रही है, और ये राइट की जो दीवार है ना यहाँ चिपक जा रही है।
बिल्कुल आराम से, बिल्कुल आराम से, कोई जल्दबाजी नहीं, कहीं नहीं जाना है अपने को। यस, मैंने पहली बार थर्ड अटेम्प्ट में, मतलब थर्ड अटेम्प्ट में पहली बार ने, वाह भाई, थर्ड अटेम्प्ट में मैंने इस केव से बाहर निकल गया और टनल से। अभी पता नहीं और कितनी कितनी दूर जाना है अपने को। कार की स्पीड ना मैं टर्न्स के ऊपर बहुत ज़्यादा धीरे रख रहा हूँ। अभी मैं छप जाता गंदा वाला, अभी मैं बहुत ज़्यादा गंदा छप जाता। पीछे वाले बंदे कितनी दूर है अपने से बिल्कुल भी आइडिया नहीं है यार। ये बहुत ज़्यादा नैरो टर्न है। अच्छा हुआ ये वाली ट्रैक पर मैं अपने स्टीयरिंग व्हील का यूज़ नहीं किया, वरना हो जाता भाई। अभी रेस स्टार्ट होती नहीं और हमारा वहीं पर एक्सीडेंट हो जाता। और एक और दोबारा से खटिया टनल आ गई। बिल्कुल आराम से, बिल्कुल आराम से, कोई जल्दबाजी। व्हाट, चल बे। <laughs> भाई मैंने ये जानबूझ के नहीं किया, सच बता रहा हूँ। वो मेरे बाजू से आया, धक्का मारा और सीधा चिपक गया, दीवार के अंदर घुस गया। यहाँ से राइट लेफ्ट नहीं है। व्हाट भाई, पीछे से आके बदला तो नहीं लिया। वैसे वो वाइट कार वाला था ना, इस बार मेरी गलती थी नहीं, अच्छा हुआ हमारे कुछ हुआ नहीं। ये टनल क्या दोबारा से क्रॉस हो गई? चलो यस, दोबारा से टनल हमने क्रॉस कर ली। अब पता नहीं कहाँ जाना है। टर्न के ऊपर शायद से सामने टर्न, एक तो ना यहाँ पर मैप भी नहीं दिखते भाई, मैप अगर दिखे तो समझ में आया बंदा। व्हाट भाई, इसका सामने का देख रहे हो, इंजन के ऊपर का फ्लैप पूरी बैंड बज गई। क्या मैंने चेक पॉइंट छोड़ दिया हूँ? क्या मैंने चेक पॉइंट छोड़ दिया हूँ? मैं रीसेट भी कर दिया, मैंने रीसेट भी कर दिया गलती से। जो फॉर्जा में रीसेट हो जाता है ना, वही बटन दबाया और मतलब रिवाइंड की जगह रीसेट। इस गेम में रीसेट, मैं क्यों कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा हूँ? फॉर्जा समझ के मैंने रिवाइंड किया और इस गेम में रीसेट हो गया।
A few moments later.
All right, तो जैसे तैसे करके मैं ये चेक पॉइंट के पास में आ गया हूँ और अभी टनल के अंदर हम तीनों कार का एक्सीडेंट एक साथ में हुआ। अभी मेरी पोजीशन 2 है, पहला वाला बंदा बहुत ज़्यादा आगे निकल गया है। तीनों कार का जब टनल के अंदर एक्सीडेंट हुआ भाई, बैंड बजी। ये भी मेरी कार ना पूरी राइट को घुस रही है और thank God अभी टनल नहीं है। मेरे को ऐसा लगा कि हमें दोबारा से इस तीसरे घटिया टनल के अंदर घुसना पड़ेगा। ऐसा लग रहा है मैं घूम फिर के ना वही वाले ट्रैक पर आ गया हूँ, ऐसा फील आ रहा है अंदर से। लेफ्ट साइड देख रहे हो कार हमारी कितनी ज़्यादा डैमेज हो चुकी है, क्योंकि वो जो टनल के अंदर एक्सीडेंट हुआ ना, जिसमें से एक कार तो टोटल लॉस हो गई, ऑलमोस्ट टोटल लॉस बोल सकते हो, जिसमें से दूसरी वाली कार को अभी मैंने जस्ट पीछे छोड़ा हूँ, उसकी भी कार की बैंड बज गई है और अभी हम सेकंड पोजीशन पर चल रहे हैं। पहला वाला बंदा तो बहुत ज़्यादा आगे निकल गया। अभी मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ तो भी ना मेरी कार राइट को ही घुस रही है, पता नहीं। और यस, हम घूम फिर के वहीं पर आ गए हैं। ये 2 लैप की रेस होने वाली है। चलो सेकंड ही आएंगे हम, फर्स्ट तो आने से रहे क्योंकि वो बंदा बहुत परफेक्ट चला रहा था और वो बहुत ज़्यादा दूर निकल गया। तो एक काम नहीं भाई, नहीं नहीं नहीं, बहुत आराम से धीरे धीरे चलाता हूँ और इस रेस को अब फिनिश करता हूँ क्योंकि दोबारा से वही सेम चीज़ है। पिछले दो जो बंदे अपने वो तो टोटल लॉस में है, तो वो आने वाले हैं नहीं। पहला वाला बंदा बहुत ज़्यादा आगे है, बच्चे हम ही है भाई। नहीं ये टर्न के ऊपर नहीं, खंभों से दूर, खंभों से दूर। क्या मैंने चेक पॉइंट मिस कर दिया? चलो खैर कोई ना, ये आ गया मैं यहाँ पर। भाई दूर दूर तक नहीं दिख रहे वो लोग, तो मैं आराम से चेक पॉइंट लिया तो भी नहीं दिख रहे। खैर कोई ना, पहुंचता हूँ मैं और रेस को फिनिश करता हूँ। और भाई पता नहीं अभी ये बंदा कहाँ से अचानक आया और आगे निकल लिया। मेरे को ऐसा लगा था मैं अकेला हूँ, इसलिए मैं एकदम धीरे धीरे कार चला रहा था। हमारी कार से ना बहुत ज़्यादा स्मोक निकल रहा है, कुछ ज़्यादा ही देख रहे हो। लेफ्ट साइड से भी आ रहा है, राइट साइड से भी आ रहा है। इंजन को मार लग गया, सामने कूलेंट वगैरह तो पहले से चला गया। ये बंदा भी आगे निकल गया, मेरे को इसको पीछे छोड़ना पड़ेगा भाई, ये तो दिक्कत हो गई। थर्ड पोजीशन पर आ गया मैं। मैंने जब देखा था इस बंदे की कार की पूरी बैंड गज गई थी, बोल रहा हूँ बच गई थी। तो अभी ना ये लास्ट वाला चेक पॉइंट है, शायद से इसके बाद में रेस एंड हो जाएगी। ये 16 चेक पॉइंट्स तो मैंने ले लिया। हाँ सामने वाली जो लाइन है वहाँ पर रेस एंड होगी। और भाई हम थर्ड पोजीशन पर आ गए। पता नहीं वो दूसरा वाला बंदा कहाँ से आया। मेरी कार को क्या हो गया? हेलो, यहाँ पर बहुत ऐसे अजीब से हो गई है। यस अब हुई है रेस कंप्लीट। खैर थर्ड आए, कोई बात नहीं। अभी हमारी कार ना दोबारा से रिपेयर हो गई है। मैं सोच रहा हूँ एक सेटिस्फेक्शन वाला क्रैश करते हैं। मतलब अभी मैं कार को जहां तक कंट्रोल करके भगा सकता हूँ भगाऊंगा। जहां एक्सीडेंट हो गया, जहां कार अपने हाथ से निकल गई, अपने कंट्रोल के बाहर हो गई, वहां छोड़ देंगे। बट अभी दिल खोल के मेरे को भगाना है इस कार को, क्योंकि मैंने भगाया नहीं हूँ। जब सोच रहा था भगाने का तो कुछ ना कुछ टनल आ जा रहे हैं या फिर टर्न आ जा रहे हैं, नैरो हो जा रही है रोड, ऐसी की तैसी हो रही थी। इस बार तो भाई हमने कार को ओ what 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 भाई ये क्या हो गया? ऐसे हाईवे पर कौन बन रखता है भाई रास्ते? 200 की स्पीड से जा रहा था, मेरी पूरी कार पापड़ हो गई। देख रहे हो एक छोटा सा डिब्बा बनकर यहाँ पर आ गई। कोई ना, आप क्या ही कर सकते हैं, कार की तो बैंड बज गई भाई, बहुत गंदी तरीके से बैंड बज गई। इस रेस का नाम है target jump bridge. Jump down the cliff side and hit the target. Difficulty इसकी मीडियम है। ट्राई करके देखते हैं हम क्लिफ से कार को जंप लगा के अपने टारगेट को हिट कर सकते हैं या नहीं। बाकी तुम छोटे मोटे अपडेट्स अगर जानना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने Instagram का लिंक दे दिया हूँ, वहां से तुम इंस्टा पे फॉलो कर सकते हो। अभी मैं जैसे ट्रेवल कर रहा हूँ कहीं या कुछ कर रहा हूँ या मतलब कुछ भी चीजें कर रहा हूँ तो मैं छोटा मोटा अपडेट Instagram पर दे देता हूँ, ठीक है। और हम अपनी लोकेशन पर दोबारा से आ चुके हैं। यहाँ पर बहुत सारी अलग अलग चीजें। What, race तो सीधा स्टार्ट हो गई। करना क्या है, यहाँ से जाना।
कहाँ पर है? क्या मैं इस ब्लू सर्कल के अंदर अगर जाऊंगा, 100 पॉइंट्स मिले, 100 पॉइंट्स मिले भाई अपने को। <laughs> पूरी ऐसी की तैसी हो गई कार की। कंटिन्यू अगर करूंगा तो अच्छा 100 पॉइंट्स मिले, येलो के अंदर जाएंगे। तो एक काम करते हैं, मैं ना थोड़ा सा ब्लू के अंदर जाता हूँ। रेस छोड़ दिया मैंने यहाँ पर बिल्कुल भी। ये ब्लू के अंदर अगर मैं जाऊंगा तो 50 पॉइंट, ओके इसके अंदर 50 पॉइंट है। 1 जंप रिमेनिंग, तो मेरे को जाना है उस वाइट वाले में। वाइट वाले के अंदर अपने को शायद से ज़्यादा पॉइंट मिलेंगे क्योंकि उसका सर्कल जो है वो बहुत ज़्यादा छोटा है। नहीं यार अपने को 100 पॉइंट नहीं, मिस कर दिया मैंने। वाह भाई मैंने मिस कर दिया हूँ। सिर्फ अपने को 150 पॉइंट्स मिले हैं। एक बार दोबारा से मैं ट्राई करता हूँ और दोबारा से इस बार ना हम डायरेक्ट ये जो व्हाइट वाला सर्कल है ना, ये वाला, यहाँ पर जाने का ट्राई करेंगे क्योंकि उसी के पॉइंट सबसे ज्यादा है। 1 2 और 3। इस बार नहीं छोड़ूंगा भाई, इस बार तो मैं शायद से, अरे क्या मैं वहां तक नहीं आया। इस बार बिल्कुल देख कर लेके जाऊंगा, यहां से स्ट्रेट इधर साइड में। इस बार तो मैं उस, यस परफेक्ट परफेक्ट 150 पॉइंट्स। अब दोबारा से वैसी कार लाऊंगा और 150 पॉइंट्स लेंगे। 1 2 एंड 3। थोड़ा सा राइट को जाना है, इसके बाद में थोड़ा सा लेफ्ट को मुड़ना है और यस बिल्कुल सर्कल के अंदर गिरने वाले हैं। ये तो इजी है, इसमें इतना दिक्कत नहीं है। 300 पॉइंट्स तो ऐसे ही अपने को मिल गए। अब ये लास्ट वाला अटेम्प्ट है, इसके अंदर भी कोशिश करूंगा कि 150 पॉइंट्स हम ले ले। ये तो बहुत ज़्यादा इजी था, ये वाले ट्रैक के अंदर इतना ज़्यादा इश्यू नहीं हुआ। ओ ले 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 भाई, गंदा मिस कर दिया मैंने, बहुत गंदा मिस कर दिया। खैर चलो 300 पॉइंट्स तो मिले अपने को। और इस रेस का नाम है speedy scramble. Speed through downtown Belisco city and pass through as many target as you can before times run out. मतलब ये वाली रेस जो है ये टाइम वाली होने वाली है, तो उससे पहले ही हमें सारी चीजें करनी है। ऑलराइट, तो हम अपनी लोकेशन पर आ चुके हैं। नो आइडिया यहाँ पर ये गोली जैसे चल रही है कार भाई, बहुत ज्यादा, और इसका कंट्रोल भी ना मतलब बहुत तगड़ा लग रहा है। क्या what मेरी कुछ गलती नहीं थी इसमें। कार चल रही है, चलने दो चलने दो। यहाँ से राइट जाना है, लेफ्ट जाना है, राइट जाना है, राइट जाना है। ये अगर मैप में बता देते ना अपने को इधर से वहां जाना है उधर से यहाँ जाना है तो अच्छा रहता। ये ऐसे ब्लू कलर की, नहीं नहीं ऐसी की तैसी हो गई हमारी कार की भाई, बहुत बुरी। खैर रीट्राई करता हूँ इस बार ना, राइट से चलूंगा चिपक कर बिल्कुल भी। तो 1 2 3 गो। राइट से रहना है, टाइम हमारे पास में बिल्कुल भी नहीं है। जितने कम टाइम में हम ज़्यादा टारगेट्स हिट करेंगे वो ज़्यादा सही रहेगा। यहाँ से जाना है अपने को right side. Very nice very nice. Speed कम नहीं करूँगा मैं, जहाँ तक पॉसिबल होगा खींचूंगा, स्पीड कम नहीं। भाई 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 साइड मिरर गया अपना राइट साइड का। यहाँ से कहाँ जाना है भाई? राइट जाना है, लेफ्ट जाना है, कुछ बता दो। राइट जाना है, राइट जाना है। और यहाँ से दोबारा से टर्न करना है। यार मेरी कार लेफ्ट को घुस रही है, पता नहीं कुछ तो हुआ, मेरी कार लेफ्ट को घुस रही है। ये वाला टर्न मैंने चलो थोड़ा सा मैनेज कर लिया हूँ, इधर से ले लिया। आप कहाँ पर? अरे टायर फंस गया मेरा उसके अंदर। हमारे पास में सिर्फ 3 मिनट और 20 सेकेंड है, उसके अंदर हमें जितने टारगेट्स हो सकते हैं उतने टारगेट्स हिट करना है, जिसमें से 3-4 तो मैंने हिट कर लिया था। 1 2, very nice very nice. आराम से आराम से आराम से आराम से आराम से, हाँ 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 हो जाएगा हो जाएगा। टायर को मारने लगा है, टायर को मार लगा है।
2 hours later.
और अभी मैंने कम से कम 70-80 के आसपास में रीटेक्स कर लिया हूँ। ये कार लोकेशन तक पहुंच ही नहीं रही है, कार लोकेशन तक पहुंच ही नहीं रही भाई। मैं कुछ भी कर लूँ, 2-3 चेक पॉइंट मतलब 2-3 टारगेट हिट करने के बाद हमारी कार का एक्सीडेंट हो रहा है सीधा। ये तो बहुत अब तक की सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट ट्रैक थी I guess ये। यहाँ से मैं ना तुरंत ऐसे चेक पॉइंट ले लूँगा, हाँ बस है, इतना सफिशेंट है। और कहीं मैं आगे तक जा भी रहा हूँ ना तो वहाँ पर दूसरे बंदे आके एक्सीडेंट करा रहे हैं। मैं तो सीधे चल रहा हूँ बट वो अचानक से ब्रेक लगा ले रहे या फिर टर्न कर ले रहे, तो उसमें बंदा कैसे मतलब क्या मैनेज करेगा है। ये देखो ये देखो ये देखो ये देखो, चल रही है ना कार, हाँ चल ले, जहाँ तक चल रही है, जितने चेक पॉइंट जैसी कंडीशन में मैं ले सकता हूँ ले लूँगा। ये ऐसे सीन हो रहा है। 16 में से 5 टारगेट तो मैंने हिट कर लिया हूँ। अभी भी हमारे पास में ना अच्छा खासा टाइम है, तो कम से कम कोशिश करेंगे थोड़े बहुत और टारगेट्स हिट करने की। 6 टारगेट्स हिट कर लिया, 10 टारगेट्स और बचे हुए भाई। मेरी कार राइट लेफ्ट को घुस रही है, अब आप कुछ नहीं कर सकते। मेरी कार लेफ्ट को घुस रही है I guess. मैं ये वाला चलो चेक पॉइंट ले लिया, 7 चेक पॉइंट ले लिया। अभी मेरे पास में 1-1.5 मिनट और बचा हुआ है, होप इसके अंदर हो जाएगा। यार राइट को चल ले भाई, राइट को चल ले भाई, भाई राइट को चल ले भाई। शायद से हो सकता है मैं 8 चेक पॉइंट तो ले ही लूंगा इतनी देर के अंदर। सीधा जाना है या कहाँ जाना है? सीधा तो नहीं जाना, राइट को जाना है। जैसे तैसे मैं चला रहा हूँ।
और अब कुछ नहीं कर सकते। अरे भाई चल रही है, बहुत ही मतलब जिद्दी कार है हमारी। एक और चेक पॉइंट तो मैं ले लूंगा, 1 मिनट है मेरे पास में अभी भी, 1 मिनट है, एक क्या दो चेक पॉइंट मैं ले सकता हूँ। हट जाना भाई, मेरी ना कार राइट जा रही है ना लेफ्ट जा रही है, तू ही हट ले, तू हट ले सामने से। जैसे तैसे कार को तो मैंने निकाल लिया, बट ये तो भी राइट और लेफ्ट ही जा रही है भाई, सिर्फ राइट और लेफ्ट जा रही है। और 2.5 मिनट के अंदर हमने 16 में से 8 सीधा आधे चेक पॉइंट लिए। कोई ना, अच्छा काम किया है, अच्छा काम किया है। 70-80 रीटेक के बाद भी 2.5 मिनट तक पहुंचे हैं। वैसे ये डाउन हिल रैली क्या है? शायद से rally racing लग रही है मेरे को, जो पहाड़ से नीचे आना है और कटवट मारते हुए अपने को सेफ साइड पहुंचना है शायद से। Start from the top of the mountain and reach the bottom in a race against the clock. ये भी टाइम वाली रेस भाई, ये भी टाइम वाली रेस। चलो कोई ना, कर लेंगे। टाइम वाली रेस है ना, क्या हुआ, निकाल लेगा तुम्हारा भाई एकदम बढ़िया तरीके से। पहुंचेंगे नीचे, पता नहीं। कार का वैसे कंट्रोल बहुत सही है, कार का कंट्रोल बहुत मतलब काफ़ी ज़्यादा सही है। वैसे ये पहाड़ी इतनी भी नैरो नहीं है, मतलब ठीक है, डिसेंट डिसेंट पहाड़ी है। और कभी कभी ऐसा लगता है कि छोटे मोटे साइन बोर्ड को हम मार करना नीचे तोड़ देंगे, बट एक्चुअल में ऐसा होता नहीं है। छोटे से साइन बोर्ड अपनी पूरी कार की ना बैंड बजाते थे भाई। 41 चेक पॉइंट है और 41 चेक पॉइंट में मैं भाई ये इम्पॉसिबल है, ये मैंने मेरे जैसा ड्राइवर इस रेस को एंड करना नियरली इम्पॉसिबल है। बस तुम देख लो मेरी हरकतों से तुम्हें पता लग जाएगा, मतलब ड्राइविंग स्किल से ब्रो। 6 चेक पॉइंट लिया मैंने अभी भी। और यहाँ के रास्ते देख रहे हो भाई साहब कितने ज्यादा खतरनाक है। अगर मैं नीचे गया तो मैं समझ लो गया, बचने का कोई चांस नहीं है। ये तो भाई इधर की तो पूरी सोसाइटी टूटी हुई है, मतलब जो शॉप थी या क्या थी, मिट्टी के अंदर बहुत ज़्यादा स्लाइड हो रही है। 8 चेक पॉइंट ले लिया मैंने टोटल, पता नहीं और कितने हम सही सलामत चेक पॉइंट ले पाएंगे। वैसे बच गए बच गए बच गए, नीचे उतर जाता मिट्टी के अंदर ना, मतलब आगे के टायर भी ना पूरे घूम जा रहे, तो मेरे को थोड़ा सा ना ऐसे ड्रिफ्ट टाइप करके ना कार को रोटेट करना पड़ रहा है, वरना हमारी कार की ना बैंड बज रही है। यार ये टाइम वाली रेस ना बहुत ज़्यादा मतलब ऐसे टेंशन क्रिएट कर देती। अगर सामने कोई बंदा हो तो चल जाता है, बट किसी को चेस करना हो वो इजी पड़ता है। ये टाइम वाली ना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट पड़ती है। सामने 2-3 चेक पॉइंट और दिख रहे हैं एक ही लाइन से। वैसे 13 चेक पॉइंट तो मैंने अभी ले लिया, 41 चेक पॉइंट लेने के लिए मतलब ज़्यादा टाइम लगेगा नहीं, कर लेंगे हम, ईजी है, सीन नहीं है। बट एक्सीडेंट ना हो हमारा यहाँ से कहा जाना भाई। यस, बहुत प्यारी ड्रिफ्ट हो रही है। 15 चेक पॉइंट यहाँ पर अभी ले लिए है भाई, 15 चेक पॉइंट ले लिया मैंने। खैर कोई ना, चलो यहाँ से बस थोड़ा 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 अरे ये रोड बना हुआ है भाई, यहाँ पर रोड बना हुआ, मेरे को ऐसे लगा कि मैंने बैंड बजा लिया अपनी। अब यहाँ से हाँ इधर साइड में एक चेक पॉइंट है ना, मेरे को लगा सामने डार्क कलर का चेक पॉइंट आ रहा है, क्या मैंने कोई चेक पॉइंट मिस तो नहीं कर दिया? कार के लेफ्ट, अरे है जी पीछे का तो टायर ही नहीं है कार का, टायर छूट गया, निकल गया, पता नहीं 3 टायर पे कार चला रहा हूँ मैं। अगर हमने 3 टायर पे भी कंप्लीट कर दिया ना, देख रहे हो पीछे साइड में टायर नहीं है, और अब हमें कोई नहीं बचा सकते भाई, हमें बचा सकते। मतलब मेजर एक्सीडेंट नहीं था, बस एक छोटी सी प्यारी सी क्यूट सी फ्लिप थी, हो जाएगा इसके अंदर तो अपना काम हो जाएगा। मतलब मेरे को लगा हमारे कार का टोटल लॉस हो गया हमारी कार का, बट <laughs> हो गया। चलो 21 चेक पॉइंट्स ले लिया हूँ मैंने। पहाड़ी तो कुछ ज्यादा बड़ी है ये। मैंने अब कार चलाते चलाते थोड़ा थोड़ा परफेक्ट हो रहा। नहीं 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 नहीं, छोटी सी खरोच है और कोई ना। ये रोड पर मैं कार चलाते चलाते ना परफेक्ट हो गया हूँ स्टीयरिंग व्हील के साथ में। तो भाई एक बार ट्राई करना पड़ेगा तब पता लगेगा रियल ड्राइविंग कैसी है इस रोड के ऊपर हमारी। 25 चेक पॉइंट्स आ गए अभी, और कितने चेक पॉइंट? 26 चेक पॉइंट। 2 टायर निकल गए, कोई नहीं कोई नहीं, 2 टायर पे तो रेस हो ही सकती है। <laughs> यार टायर कितने हैं, मतलब आराम से निकल गए इसके, मेरे को लगा नहीं था पीछे के दोनों टायर निकले। अगर आगे के लेफ्ट साइड का एक टायर और बैक साइड का एक टायर निकलता ना तो भी मैं ऐसे 2 टायर पे बैलेंस करते करते पहुंचा देता, बट यहाँ से बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया। राइट लेफ्ट करके क्या कार आगे बढ़ेगी? रोड तक भी अगर ले लूँ ना मैं तो हो जाएगा। थोड़ी सी बढ़ रही है बट ना कुछ नहीं कर सकते, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा इसको वहाँ पर लेके जाना। खैर खैर खैर, आज के एपिसोड को बस इतना ही रखते हैं। Thank you so much यहाँ तक देखने के लिए। नए आए हो चैनल पे, एंजॉय किया तो please make sure to like and subscribe, क्योंकि इस चैनल पर मैं ऐसे ही बड़े बड़े गेम प्लेज लाता रहता हूँ। अभी और भी नई नई सीरीज चैनल पर आना बाकी है और बस 2-3 दिन के अंदर सारी सीरीज के एपिसोड्स रेगुलर आ जाएंगे, तो बस तुम एंजॉय करोगे। लाइक कर देना, सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर देना। अपडेट्स के लिए इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लो, सारी चीज़ों का लिंक मतलब नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हाँ, सेकंड चैनल पर भी बहुत जल्द वीडियो आ जाएगी। तो मिलता हूँ आप सभी से अगले एपिसोड में, जब तक के लिए take care, bye bye, see you.